आज हम सीखेंगे एक कोण का समद्विभाजक बनाना। यहाँ केक का एक टुकड़ा है। जरा सोचिए, अगर हमें इसके दो बराबर भाग करने होंगे तो यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। हम इस टुकड़े को इस प्रकार काट के इसके दो बराबर भाग करेंगे। अब इस रेखा को देखिए। यह रेखा दिए कोण को दो बराबर हिस्से में बांटती है। इस रेखा को हम इस कोण का समद्विभाजक यानी bisector कहते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे किसी कोण का समद्विभाजक कैसे बनाया जाता है। मान लीजिए हमें कागज के किसी कोण को विभाजित करना है तो हम कोण की भुजाओं को एक के ऊपर एक सटीक रूप में रखेंगे, जिससे हमें कागज में एक मोड़ प्राप्त होगा। मोड़ दिए कोण को दो बराबर भागों में विभाजित करता है, इसलिए यह इस कोण का समद्विभाजक है। किसी कोण का समद्विभाजक प्राप्त करने के लिए हम ज्यामिति यानी geometry की समझ का प्रयोग करते हैं। हम रूलर और परकार द्वारा रचना करते हुए किसी कोण का समद्विभाजक प्राप्त कर सकते हैं। आइए इसकी विधि समझें। आइए देखें कैसे हम कोण AOB का समद्विभाजक बना सकते हैं। पहला चरण, सबसे पहले हम O को केंद्र मानेंगे। परकार का नुकीला सिरा केंद्र O पर रखकर हम परकार को सुविधाजनक दूरी के लिए खोलेंगे और कोण O की दोनों भुजाओं को काटने वाला एक चाप खींचेंगे। मान लीजिए यह चाप कोण O की भुजाओं को M और N पर काटता है। यह एक प्रारंभिक चाप है। प्रारंभिक चाप में हमें दो ऐसे बिंदु प्राप्त होते हैं जिनकी शीर्ष से बराबर दूरी होती है, जैसे कि यहाँ M और N शीर्ष O से बराबर दूरी पर है। दूसरा चरण, अब हम परकार का नुकीला सिरा बिंदु M पर रखेंगे। जरूरत के अनुसार हम परकार में ली गई दूरी को बढ़ा लेंगे। फिर हम कोण O के अभ्यंतर यानी इंटीरियर में एक चाप खींचेंगे। तीसरा चरण, परकार में ली गई दूरी को समान रखकर हम इसका नुकीला सिरा बिंदु N पर रखेंगे और M से बनाए चाप को काटता एक और चाप खींचेंगे। मान लीजिए दोनों चाप बिंदु D पर प्रतिच्छेद करते हैं। चौथा चरण, अब हम शीर्ष O से किरण OD खींचेंगे। किरण OD कोण O का समद्विभाजक है। अगर हम चांदे से दोनों कोणों के माप ज्ञात करेंगे तो हमें दोनों कोणों के माप बराबर प्राप्त होंगे, जिससे यह सत्यापित होता है कि किरण OD कोण O का समद्विभाजक है। तो आज हमने सीखा एक कोण का समद्विभाजक बनाना। अगले वीडियो में हम देखेंगे इससे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण।